हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम आन कुकवित अंडी, आज बनाने वाली हैं बहुत ही तेश्टी और नए तरीके से मेथी और आलू की तेश्टी सबजी, तो चले इसरे बनाने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आप लोगों को मेरी रेस्पीस पसंद आ अब मैं इसमें डालूँगी एक बड़ा चमच तेल, तेल गरम होने के पाथ मैं इसमें एट करूँगी डालचीनी का टुकड़ा, बे लीफ, तेश पत्ता, और टालूँगी जीरा, 1 अब टीस्पून, और 4-5 कादी मिर्च के दाने, थोड़ी देर हम इसे पकने देंगे, अब मैं इसमें डालूँगी कटी हुई लेशन, थोड़ी देर हम इसे पकाएंगे, अब मैं इसमें डालूँगी एक कटी हरी मिर्च, एक कटा प्याज, मिक्स कर लेंगे, और इसे एक मिनट के लिए पकाएंगे, लो फ्लेम पे, एक मिनट हो गया है, अब मैं इसमें तीन बड़े उबले हुए और कट की हुए आलू, यहां पर मैंने एक सीटी पर आलू को उबाल लिया है, मिक्स करेंगे, एक मिनट के लिए इसे पकाएंगे, एक मिनट हो गया है, अब मैं इसमें डालूंगे थोड़ी सी हल्टी, थोड़ी से लाल मिर्च पाउडर, तीक हाप अपने टेस्के अकॉर्डिंग एड करें, मिक्स करेंगे, और अब हम इसमें डालेंगे, कटी हुई मेथी, यहां पर मैंने मेथी के पत्तो को अच्छे से तोड़के, इसमें तीन से चार बर्द होने के बाद इसे कट कर लिया है, और अब मैं से इसमें डाल दूंगे, मिक् मिक्स करेंगे, अच्छे से, और अब मैं इसमें डालोंगी, पोड़ा सा गरम मसाला, और नमक स्वाद अनुसार, और फिर मैं इसे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाऊंगे, ढखके, दो मिनट हो गए हैं, और सबजी भी हमारी अब बन के तयार है, तो अब हम गैस को ब सबजी बन के तयार है, आपने देखा नए तरीके से मैंने आज बनाया है, मसाले वाली मेथी और आलो की सबजी जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राए करिए इस वे से, आपकी मेथी के सबजी बहुत ही तेस्टी बनेगी और कड़ी भी नही तो ज़रूर ट्राए करिए और मुझे कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो कुक्वे तेंडे पे सस्क्राइब करना ना भूलें, लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए, थांकियो पोगों की इंए